आज इस वीडियो में मैं INFOSYS के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। आज ही INFOSYS ने उसके क्वार्टरली नंबर्स अनाउंस कर दिए हैं। आपने देखा होगा कि नंबर्स तो अच्छे हैं, रेवेन्यू एस्टिमेट्स जो थे वहां पे थोड़ा सा मिस है, लेकिन एक बायबैक अनाउंस हुआ है, जैसे पिछले साल भी हुआ था जून के महीने में नौ हज़ार दो सौ करोड़ के आसपास का पिछले साल बायबैक हुआ था। इस इस साल भी उसी अमाउंट के आसपास वाला एक बायबैक अनाउंस हुआ है, प्लस एक इंटरिम डिविडेंड सोलह रुपया पचास पैसे का एक इंटरिम डिविडेंड भी अनाउंस कर दिया है। तो ये सारी अनाउंसमेंट हो चुकी है। तो अब जो और सबसे इंपॉर्टेंट वाली बात है, बायबैक प्राइस जो है वो अठारह सौ पचास का है, यानी आज की अगर प्राइस देखते हैं तो एक तीस टक्का ऊपर वाली बायबैक प्राइस है। तो आपके मन में ये सवाल रहेगा कि क्या ये अपॉर्चुनिटी बन सकती है INFOSYS के लिए। तो देखेंगे चार्ट लेवल्स क्या कहती हैं। पिछले साल जब बायबैक अनाउंस हुआ था तब किस तरीके से प्राइस ने रिएक्ट किया था, क्योंकि उसी साइज के आसपास वाला एक बायबैक है। तो ये सारी चीजें किस तरीके से अनफोल्ड होगी ये चार्ट पे देखते हैं। तो मेरे पीछे आपको INFOSYS का चार्ट दिख जाएगा। ये यहाँ पे तो आ, मैंने करंट लेवल्स देखी लिखी है, सपोर्ट और रेजिस्टेंस, लेकिन हमने लास्ट ईयर ये प्राइस किस तरीके से रिएक्ट किया था बायबैक के वक्त वो पहले देखेंगे। तो ये चार्ट अब मैं स्क्रॉल कर देता हूं। पिछले साल पिछले साल पच्चीस जून को बायबैक स्टार्ट हुआ था और वो वैलिड था आठ सितंबर तक, यानी आठ सितंबर तक ये खुला हुआ था बायबैक। नौ हज़ार दो सौ करोड़ का ये बायबैक था। तो तब प्राइस ने किस तरीके से रिएक्ट किया था ये देखेंगे, और उसके बाद फिर अब जो हो रहा है इस पे क्या लगता है वो भी देखेंगे। तो ये देखिए, ये आपको ये जो अभी स्क्रीन पे चार्ट दिख रहा है INFOSYS का, ये मार्च इक्कीस से लेके फरवरी बाईस तक का ये चार्ट आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा। अब ये देखिए, ये जो जैसे मैंने कहा कि एट्थ ऑफ सितंबर को ये बायबैक पिछले साल स्टार्ट हुआ था, तो eighth of sorry twenty fifth of September को बायबैक स्टार्ट हुआ था। तो ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर कौन सी डेट है, तो यहां पे है। देखिए मैं ये थोड़ा सा चार्ट और बड़ा कर देता हूं, यानी आपको ये डिटेल में दिख जाए कि प्राइस ने पिछले साल किस तरीके से रिएक्ट किया था। ये देखिए, ये जूम कर दिया इस चार्ट को। और बायबैक के डेट्स क्या थे, तो पच्चीस जून को ओपन हुआ था और आठ सितंबर तक ये बायबैक खुला था। तो ये ये था पच्चीस जून का कैंडल। ये देखिए, ये वाला ये पच्चीस जून का कैंडल है। और उसके बाद ये कहां तक चला था, तो आठ सितंबर तक ये खुला था। आठ सितंबर कहां पे है, ये देखिए, ये आठ सितंबर वाला कैंडल है, तो यहाँ पे भी मैं एक एरो प्लॉट कर देता हूं। ये देखिए, ये वाला पच्चीस जून को इसका जो प्राइस था, क्लोजिंग प्राइस देखते हैं तो इसका क्लोजिंग प्राइस बना हुआ था फिफ्टीन सेवेंटी फोर। तो ये मैं यहां पे लिख देता हूं पच्चीस जून दो हज़ार इक्कीस फिफ्टीन सेवेंटी फोर पॉइंट ट्वेंटी, इस तरीके का इसका ये एन एस ई का क्लोजिंग बना था। और उसके बाद वाला तो मूवमेंट तो आप देख सकते हैं कि अनाउंसमेंट के बाद कुछ दिन ये स्टॉक फ्लैट ट्रेड कर रहा था। ये देखिए यहाँ पे आपको दिखेगा फ्लैट ट्रेड किया और उसके बाद एक अच्छा खासा उछाल देखने को मिला। तो बेसिकली अनाउंसमेंट के बाद फ्लैट इसलिए ट्रेड किया क्योंकि लोग एनालाइज कर रहे थे, एनालिस्ट जो है वो डिटेल्स पढ़ रहे थे वो अनाउंसमेंट्स के, और किस तरीके से क्या क्या होगा, बायबैक रेशियो क्या होगा, ये सब डिसाइड होने के बाद फिर समझ में आ गया कि हाँ भाई वैल्यूएशन अच्छा खासा है, तो भाव फिर उसके बाद चला, करेक्ट। अच्छा, अब दूसरी बात, आठ सितंबर को ये प्राइस कितना था, तो आठ सितंबर को इसका क्लोजिंग प्राइस था sixteen ninety three point two five, वो भी मैं यहां पे लिखता हूं sixteen ninety three point two five. क्या डेट थी, तो आठ सितंबर दो हज़ार इक्कीस। तो यहां पे देख सकते हैं आप कि किस तरीके से एक मूव INFOSYS में देखने को मिली। फिफ्टीन सेवेंटी फोर से ये स्टॉक ऊपर में सिक्सटीन नाइंटी थ्री तक ये ऊपर में चला। अब इसका जो बायबैक ऑफर का जो प्राइस था वो सेवनटीन फिफ्टी था, ये भी ध्यान रखिए सेवनटीन फिफ्टी का प्राइस था। अब इस बार एटीन फिफ्टी का बायबैक प्राइस है। दिख रहा है आपको किस तरीके से ये स्टॉक चला, तो आ, आ, आपको समझ में आ जाएगा कि आ, इसमें करीबन देखिए एक सौ सत्रह एक सौ अठारह रुपए की मूव इस स्टॉक में हमें देखने को मिली बायबैक अनाउंसमेंट के बाद। पिछले साल बायबैक के वक्त किस तरीके से प्राइस रिएक्ट ने प्राइस ने रिएक्ट किया। चलिए अब लेटेस्ट वाला पीरियड देखते हैं। ये स्टडी मैं डिलीट कर देता हूं यहां से, एक ही सेकेंड। चलिए अब जो मैंने लेवल्स यहां पे प्लॉट कर दिए थे वो भी देख लेते हैं, यानी आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स भी पता चल जाएंगे। ये देखिए, तो इस तरीके से सपोर्ट लेवल्स है फोर्टीन थर्टीन, थर्टीन एटी सिक्स, थर्टीन sixty seven और थर्टीन फिफ्टी फाइव। और ये जो थर्टीन सिक्सटी सेवन और थर्टीन फिफ्टी फाइव के लेवल्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं। ये देखिए ये वाले सपोर्ट्स हैं, तो आप देख सकते हैं कि पिछले तीन चार महीनों में ये मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे इस स्टॉक ने सपोर्ट लिया हुआ है। और ये सपोर्ट तब बना है कि जब उसके पहले वाला जो पीरियड है वो पूरा एक बिकवाली का पीरियड आपको दिखेगा, बिकवाली का पीरियड है, यानी नवंबर दिसंबर ऑफ इक्कीस से ही I T stock सारे एक डाउन ट्रेंड में बने हुए हैं। तो यहाँ पे ये जो सपोर्ट लिया हुआ है तो ये सपोर्ट मायने रखता है। तो थर्टीन सिक्सटी सेवन और थर्टीन फिफ्टी फाइव इस तरीके का सपोर्ट बनता है। अब आगे जाते हुए अगर मैं इस चार्ट को और थोड़ा सा जूम कर लेता हूं, एक ही सेकंड में आपको दिखा देता हूं जूम करके।
तो हमें लेटेस्ट वाले जो रेजिस्टेंसेस हैं वो पता चल जाएंगे। ये देखिए, ये थोड़ा सा अब यहाँ पे आपको ये थोड़ा सा चार्ट बड़ा करने से ये ज़्यादा बेहतर आपको यहाँ पे व्यू मिलेगा। ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स तो यहाँ पे है ही। ओके, अब ये देखिए, ये इस चार्ट पे ये जो कैंडल यहाँ पे बनी है, ये बड़ी सी सेलिंग वाली जो कैंडल है, और ये कौन सा डे है, तो ये मेरे ख्याल से ट्यूसडे है, देख लेते हैं एक सेकेंड। ये देखिए ग्यारह तारीख ट्यूसडे। तो ये ट्यूसडे वाली जो कैंडल है इसमें जिस तरीके से ये सेलिंग बना है, वॉल्यूम्स भी अगर आप देखो बड़े हुए वॉल्यूम्स है, तो उसके वजह से आगे जाते हुए, यानी अगर इस स्टॉक को ऊपर चलना हो तो इस इस कैंडल का जो ओपन प्राइस है, ओपन है fourteen sixty two sixty three, fourteen sixty two, और उसका जो हाई कैंडल प्राइस है वो है फोर्टीन एटी। यानी ये जो दो लेवल्स यहाँ पे मैंने लिख दिए हैं, ये देखिए, ये फोर्टीन सिक्सटी टू और फोर्टीन एटी, ये ये मैंने सर्कल अब प्लॉट कर दिया। ये दो लेवल्स जो हैं वो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बनेंगे प्राइस के लिए, क्योंकि जिस तरीके का एक बड़ा सेलिंग का कैंडल यहाँ पे बना तो उसके वजह से ये एक तगड़ा सा रेजिस्टेंस बनेंगे। अब हमने देखा कि पिछले साल तो fifteen seventy four seventy five का प्राइस था, बायबैक सेवनटीन फिफ्टी का था, स्टॉक ऊपर में सिक्सटीन नाइंटी फोर नाइंटी थ्री तक चला, तो एक अच्छी खासी मूव देखने को मिली। अब उसी आ, उसी साइज का बायबैक इस बार भी हो रहा है, तो क्या ये स्टॉक ऊपर चलेगा? तो मेरी राय रहेगी कि आप ये दो लेवल्स वॉच कीजिए, फोर्टीन सिक्सटी टू और फोर्टीन एटी मॉनिटर करने हैं। ये लेवल्स जब भी ये स्टॉक ब्रेक करेगा तो मुझे लगता है कि उसके बाद यस इस स्टॉक में एक बढ़िया सी अपमूव हमें देखने को जरूर मिल सकते हैं। यहाँ पे मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट कर देता हूं, यानी आपको वो समझने लेवल समझने में आसानी होगी। ये देखिए, ये फोर्टीन सिक्सटी टू का लेवल है, जो ग्यारह तारीख की जो कैंडल है उसका ये हाई बनता है। तो आपको आपके पास अगर चार्ट का एक्सेस हो तो आपके मशीन पे भी आप ये लेवल्स प्लॉट करके रख दे सकते हैं। ये देखिए, और ये फोर्टीन एटी, इस तरीके की ये दो रेजिस्टेंसेस हैं, ये रेजिस्टेंस बैंड बनता है इस स्टॉक के लिए आगे जाते हुए। तो अगर इसमें एक उसी तरीके से लास्ट टाइम जिस तरीके से एक अच्छी खासी अपमूव देखने को मिली थी, तो इसमें भी अगर एक अपमूव बननी हो तो मुझे लगता है कि ये रेजिस्टेंस बैंड हमने वॉच करना बहुत जरूरी है। ये रेजिस्टेंस बैंड अगर ब्रेक करके स्टॉक ऊपर चलता है तो yes, no doubt about it, इस स्टॉक में भी ये देखिए ये वाला जो रेजिस्टेंस बैंड है ये मैं एरो से मार्क कर देता हूं। ये दो लाइंस जो यहाँ पे मैंने प्लॉट कर दी हैं, ये ब्रेक कर देता है प्राइस ऊपर की तरफ, तो आप देख सकते हैं कि जो अगला वाला तगड़ा रेजिस्टेंस जो है वो सीधा कहां पे बनता है, तो यहां पे बनता है, यानी फिफ्टीन फिफ्टी फिफ्टीन फिफ्टी थ्री की ये लेवल्स है। तो स्टॉक अगर ये ब्रेक करके ऊपर चलता है तो यहां तक तो चल सकता है, क्योंकि बीच में कुछ बढ़िया रेजिस्टेंस है नहीं। इसके साथ और एक चीज आपको इस चार्ट पे दिखेगी, वो भी मैं सर्कल करके हाईलाइट कर देता हूं। ये अगर आप पीरियड देखो तो यहां पे इस पीरियड में आपको ये स्टॉक एक गैप छोड़ के गया है, देखिए दिख रहा है आपको ये गैप, यहाँ पे दो कैंडल्स के बीच में गैप है। ये कौन सी कैंडल्स हैं ये मैं बोलता हूं आपको। ये देखिए थर्टीन्थ ऑफ सितंबर ट्यूसडे और ये है फोर्टीन्थ ऑफ सितंबर वेडनेसडे। ये दोनों के कैंडल्स के बीच में एक गैप है। तो प्राइस जब ये जो फोर्टीन एटी का मैंने ये रेजिस्टेंस बैंड आपको बताया, ये ब्रेक करके ऊपर चलेगा तो फिर प्राइस को ये भी चांस मिलेगा कि ये गैप फिल कर दे, और इसलिए ये फिफ्टीन फिफ्टी थ्री तक चलेगा ऐसे लग रहा है। प्लस वो एक रेजिस्टेंस भी बनता है, क्योंकि यहाँ पे अगर देखो शॉर्ट टर्म चार्ट पे तो वो इमीडिएट नेक्स्ट वाला टॉप है, वो ब्रेक होने के बाद आगे की लेवल्स एक्टिवेट हो जाएंगे, नो डाउट अबाउट it. लेकिन फिलहाल फोर्टीन एटी के बाद कौन सा लेवल, तो फिफ्टीन फिफ्टी थ्री तक ये स्टॉक चल सकता है। तो ये है लेवल्स INFOSYS की, और आज ही रिजल्ट अनाउंस हुआ है। तो देखते हैं कल प्राइस किस तरीके से रिएक्ट करता है, क्या अपना एनालिसिस सही होता है नहीं होता है, प्राइस ये एनालिसिस को एक्सेप्ट करता है नहीं करता है, वो प्राइस ही बताएगा। तो वो हम कल कल से बाजार में तो जरूर देखेंगे। ये लेवल्स नहीं ब्रेक होती हैं तो प्राइस का क्या होगा, कुछ नहीं, रेंज में ट्रेड ही कर रहा है। यानी ये जो नीचे के सपोर्ट्स हैं वो तो वैलिड है ही अभी, यानी ये जो लेवल्स हैं ये थर्टीन सिक्सटी सेवन और थर्टीन फिफ्टी फाइव वाली, वो तो सपोर्ट बैंड बना ही हुआ हुआ है स्टॉक के स्टॉक के लिए। तो आपके मन में अगर ये सवाल हो कि मेरे पास स्टॉक है अब क्या करूं, कुछ नहीं, होल्ड करना है। आपका जो स्टॉप लॉस है वो ये इसके नीचे है, सो थर्टीन फिफ्टी के स्टॉप लॉस से आपने पोजीशन होल्ड करनी है। फिलहाल थोड़ा सा एक इंडिसिजन का माहौल है, लेकिन इस स्टॉक में ट्रिगर भी बनता है। अब ट्रिगर कौन सा है, तो इंटरिम डिविडेंड का ट्रिगर है, अच्छे रिजल्ट्स का ट्रिगर है, प्लस एक बायबैक का ट्रिगर है। तो थर्टीन फिफ्टी के स्टॉप लॉस से आपने पोजीशन होल्ड करनी है। फ्रेश पोजीशन के लिए मुझे लगता है कि ये रेजिस्टेंस ब्रेक होने की राह देखनी चाहिए, उसके बाद आपको एक बढ़िया सा कंफर्मेशन मिलेगा। अगर करंट लेवल्स पे पोजीशन लेनी हो, नजदीक का स्टॉप लॉस लगा के पोजीशन लेनी हो, तो फिर आप क्या कर सकते हैं, तो ये लेटेस्ट वाला जो लो है, यानी कल के कैंडल का, यानी आप देखो वेनसडे का जो कैंडल है उसका जो लो है फोर्टीन थर्टीन है, वन फोर वन थ्री, ये जो पहला सपोर्ट है, तो उसके नीचे स्टॉप लॉस लगा के आप जरूर काम कर सकते हैं अगर आपको इमीडिएट पोजीशन लेनी हो तो। नहीं तो आप ये रेजिस्टेंस ब्रेक होने के बाद कर सकते हैं, या फिर सपोर्ट पे स्टॉक अगर आता है तब कर सकते हैं। तो ये है INFOSYS का एनालिसिस रिजल्ट्स के बाद technical analysis. अब आगे देखना है प्राइस किस तरीके से रिएक्ट करता है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो थम्स अप दीजिए, कुछ राय हो तो कमेंट्स में लिख दीजिए, और बिना भूले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कीजिए, ताकि जब भी मैं एक लाइव सेशन करता हूं और आपके मन में कोई स्टॉक रिलेटेड क्वेरी हो तो आप तुरंत ज्वाइन करके वो क्वेरी सॉल्व करा सकते हो। प्लस आपने अगर मेरा मेंटरशिप प्रोग्राम ज्वाइन नहीं किया हो तो नीचे मेरा नंबर दिया है, इस नंबर पे आपका मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिए, मेरी टीम आपके कॉन्टैक्ट में आ जाएगी, आपको एनरोल करा लेगी, आपका हाथ पकड़ेंगे, आगे लेके जाएंगे। आपने मुझे इस वीडियो में ज्वाइन किया इसलिए आपका धन्यवाद। आपका Mandar Jamsandekar.